Good morning ninth standard students. आज हम मराठी ग्रामर सेक्शन देखेंगे, Lesson no 3। उसमें सामान्य रूप एक पोर्शन है, मतलब एक चैप्टर है आपको। तो, अ, उसमें हम देखेंगे बच्चों सामान्य रूप क्या किसे कहते हैं और सा-, शब्दों के सामान्य रूप कौन से होते हैं और विभक्ति प्रत्यय क्या होते हैं, ठीक है। तो, अ, लेट्स स्टार्ट नाउ बच्चों। अभी पहला इधर वाक्य दिया बच्चों आपको, ये दिया है शिक्षकांनी गोविंदला वर्गात शाबासकी दिली। ये जो शब्द है, ये जो पूरा वाक्य है, इसमें दिया है शिक्षकांनी गोविंदला आणि वर्गात। ये जो शब्द दिए ना बच्चों, ये शब्द, इस शब्द को विभक्ति प्रत्यय लगे हुए, मतलब इधर देखिए वि-, ही विभक्तीची रूपे आहेत आणि ही रूपे, रूपे तयार करताना त्यांना नी ला त ही अक्षरे जोडली, त्यांना विभक्तीचे प्रत्यय। मतलब मैं जो शब्द है शिक्षक, गोविंद और वर, वर्गात, इस शब्द को लगे हुए जो प्रत्यय है विभक्ति प्रत्यय, उससे जो अक्षर जुड़े हुए मतलब नी, त और ला, इसी को क्या कहते हैं, विभक्तीचे प्रत्यय कहते हैं। उसके साथ हे प्रत्यय जोडताना शिक्षक शिक्षक का, गोविंद गोविंदा, अ, वर्ग वर्ग वर्गा अशी रूपे तयार होतात आणि या रूपांना सामान्य रूपे असे म्हणतात। विभक्तीचे प्रत्यय जोडताना किंवा शब्दयोगी अव्यय जोडण्यापूर्वी शब्दांच्या मूळ रूपात जो बदल होतो, मतलब विभक्ति के प्रत्यय जोड़ने से पहले शब्द के मूल रूप में जो बदल होता है उसको सामान्य रूप कहते हैं। अभी देखिए इधर, इधर दिया हुआ है त्याला किती बरे वाटते, ओके, ये जो शब्द दिया है त्याला, अभी इसमें दिया है, अ, और बंडू ने घराबाहेर पाय काढला। आता त्याला और घराबाहेर ये दो शब्द दिए, ठीक है। अभी इसमें दिया है कि दिलेला शब्द त्याला सरळ रूप, सरळ रूप मतलब तो, सामान्य रूप त्या, और घराबाहेर त्या, अ, दिलेला शब्द मतलब जे वाक्य में दिया हुआ शब्द, उसके बाद घर ये उसका मूल शब्द है, और सामान्य रूप मतलब प्रत्यय निकालने के बाद जो शब्द बचा हुआ रहता है वो उसका सामान्य रूप रहता है, ठीक है बच्चों, समझ में आया। मतलब त्याला, त्याला का मेन रूप है, उसका मेन रूप है तो, ओके, और, अ, दिया हुआ शब्द त्याला, और सामान्य रूप मतलब क्या, सॉरी मतलब क्या, उसका अगर हम प्रत्यय निकालेंगे ला तो शब्द बचता है त्या, तो वो उसका क्या है, सामान्य रूप है। अभी दूसरे में दिया है घराबाहेर, घराबाहेर जो शब्द दिया है उसमें दिया है मेन शब्द क्या है, घराबाहेर, और सरल रूप अगर बाहर, अ, इसका जो मेन शब्द है घर, और जो उसका बाहर ये जो निकाल के प्रत्यय निकाल के जो बचता है वो क्या है, मेन शब्द, सामान्य रूप घराबाहेर, ओके। इस तरह शब्द होते बच्चों। और इसमें दिया है काही नामांचे सामान्य रूप होताना मूळ रूपात बदल होत नाही। बहुत सारे ऐसे नाम होते, मतलब नाउन्स होते, उसमें मूल, अ, शब्द में उसके बदलाव नहीं होता है। मतलब इधर दिया अक्षयला आज बरे वाटत नव्हते, बंडूवर सारेजण ओरडले। आता इद-, अभी इधर देखिए दिलेला शब्द, दिल, हमें दिया हुआ शब्द है अक्षय, ये दिया है अक्षय, ओके। अ, उसमें चेंजेस नहीं हुआ है। सरल रूप मतलब उसका मेन शब्द है अक्षय और सामान्य रूप भी अक्षय है, ओके। क्योंकि ला ये प्रत्यय निकालने के बाद बंडूवर बंडू सरल रूप है और सामान्य रूप उसका है बंडू, ओके। सो ऐसे शब्द होते बच्चों। और इधर आपको उदाहरण दिए है, कंसात दिलेल्या शब्दांचे सामान्य रूप करून वाक्य पुन्हा लिहा। अभी आपको इधर दिया है दसराचा सण आनंद, दसरा एक ब्रैकेट में दिया हुआ शब्द है, उसका आपको सामान्य रूप करना है और क्या करना है, वाक्य पूरा लिखना है। दसराचा सण सर्वांना आनंद देतो, म्हणजे अभी आपको क्या करना है, उसमें बदलाव करना है, चेंजेस करने हैं। दसऱ्याचा सण, दसरा खाली दिया है आपको और सा प्रत्यय दिया है लास्ट में, तो आपको ज्वाइन करके लिखना है दसऱ्याचा सण सर्वांना आनंद देतो। दूसरा दिया है एक महिना संप संपरदंश सर्पदंशाने दोघांचा मृत्यू झाला। अभी एक महीना, महीना दिया है तो इधर प्रत्यय दिया है, आपको क्या करना है, वो शब्द बनाना है। एका महिन्यात क्या दिया है, एका महिन्यात स-, सर्पदंश दंशाने दोघांचा मृत्यू झाला। सर्पदंश म्हणजे सांप के अ, काटने से, ओके। उसके बाद दिया है दिवाळीच्या पुजारीकडे, देवळाच्या पूजा पुजारीकडे लोक गेले। अभी इधर दिया पुजारी और कड़े दिया है, उसको आपका क्या दिया है, ये प्रत्यय दिया है, तो ये ज्वाइन करके लिखना है देवळाच्या प्र-, पुजारीकडे लोक गेले। अमोल बाग और दिया है ब्रैकेट के बाहर त ये प्रत्यय दिया है, खेळत होता। अभी आपको क्या लिखना है, अमोल बागेत खेळत होता, ओके। आईच्या प्रेमाला आभाळाची उपमा देतात, मतलब आईच्या प्रेमाला आभाळाची, ची इधर लगा हुआ प्रत्यय है और क्या करना है, इधर आपको सामान्य रूप दिया है, उसको ज्वाइन करके आपको क्या करना है, वाक्य लिखना है, उपमा देतात। इस तरह बच्चों है आपको, अ, सम, मतलब ये, अ, पूरे मार्क्स देने वाला मतलब क्वेश्चंस रहता है, इसमें कुछ, अ, क्रिट-, मतलब क्यूरीज नहीं, मतलब कुछ परेशानी भी नहीं है, फटाफट मार्क्स मिलता है इस सेक्शन में। और ये सामान्य रूप का जो क्वेश्चन होता है लाइक that, इधर दूसरा दिया है बंडू पाऊस, तो दिया है प्रत्यय ज्वाइन करके लिखना है, बस पावसात भिजण्यासाठी बाहेर गेला। उगवा मोतीचा चारा, मतलब उगवा मोत्याचा चारा, थोड़ा सा आपको ध्यान देना है बस, मतलब ये जो सेंटेंस दिए ना वो आपको अच्छे से रीड करने है। उगवा मोत्याचा चारा, ओके। त्याची लांब शेपटी नाग, ये आपको ब्रैकेट में दिया है, सारखी उभी राहायची। तो नाग दिया है शब्द, तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा इधर नागा सारखी थोड़ा सा चेंजेस करना है। तो ये सारे सेंटेंस दिए ना बच्चों, इसकी प्रैक्टिस करो बस। अब इधर दिया है तो ने यशाचे शेकर शिखर गाठले। अभी तो है उसका सेकंड फॉर्म में होता है त्याने, त्याने यशाचे शिखर गाठले, ओके। अन्याय विरुद्ध मी ला चीड येते, मतलब क्या इधर अन्याय विरुद्ध मला चीड येते। इस तरह जो बच्चों वाक्य है, वाक्य में किस तरह चेंजेस आता है ये आपको क्या करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। और बस बाकी कुछ इसमें नहीं है। सामान्य रूप का क्वेश्चन मतलब इजी से आप सॉल्व कर सकते हो। इधर शब्द दिए देखिए, दिलेल्या शब्दांचे सामान्य रूप लिहा। इधर दिया है प्रत्येक प्रत्येका, उसके साथ साथ इधर दिया है प्रत्येक प्रत्येका, भूमि भूमीला, नियम नियमा, तत्वज्ञान तत्वज्ञाना, माणूस मानसा, देव देवा, नदी नद्या। ये जो शब्द है आपको इसकी प्रैक्टिस करनी है बच्चों। गाठोडे गाडी साहेब राणी साहेबा, पृथ्वी पृथ्वी आएगा, मोगरा मोगऱ्या, क्षण क्षणा, महाराज महाराजा, तो त्या। ओके, इस तरह बच्चों ये शब्द है। और इधर दिया है सेम दिलेले शब्द आपको सामान्य रूप लिखना है, बस शब्द दिए गए हैं आपको उसके क्या करने हैं, सामान्य रूप लिखने हैं। माणसाची आपको क्या करना है, ची ये जो शब्द प्रत्यय है ना वो निकालना है बस, जो बचता है ना मूल शब्द उसका क्या है, मानसे। ओके, और उसका सामान्य रूप कैसे लिखना है, ची निकाल के जो बचता हुआ बच, बचा हुआ शब्द मानसा। और इधर बोलण्याचे मूल शब्द बोलना और चे प्रत्यय निकालना और जो बचता है ना शब्द वो बोलण्या, ये उसका क्या हो गया, सामान्य रूप। अभी ये शाळेत उसका मेन रूप होता है मूल शब्द, मतलब उसका मूल रूप शाळा, और त ये निकालना है और इधर शाळे बचा हुआ शब्द लिखना है। तुरुंगा, तुरुंग मेन शब्द और तुरुंगा त प्रत्यय निकाल के। इस तरह बच्चों बहुत इजी है ये। गाडीतून, तून ये क्या है, प्रत्यय है, ये निकाल के जो शब्द बचता है वो उसका क्या हो गया, सामान्य रूप हो गया। उसके साथ साथ रंगशाळेला, उसमें ला है, ला ये लगा हुआ प्रत्यय है और रंगशाळा है मूल शब्द और रंगशाळे ला प्रत्यय निकालने के बाद जो बचता शब्द है अपना उसको क्या कहते हैं, सामान्य रूप रंगशाळे। ओके, उसके बाद समारंभांना, समारंभ ये मूल शब्द है और जो बचा हुआ शब्द क्या है, समारंभ, उस वो उसका क्या है, मेन म्हणजे मतलब सामान्य रूप है। उसके साथ साथ संसाराचा संसार ये मेन शब्द है और संसारा चा ये प्रत्यय निकाल के जो बचा हुआ शब्द रहता है ना वो क्या है, उसका सामान्य रूप है। गेट इट बच्चों? तो ये आपका इस सेक्शन में मतलब सामान्य रूप में आता है और ये दो मार्क्स के लिए रहता है बच्चों, दो मार्क्स आपके हाथ में है और इजीली आपको मिलेंगे। ठीक है बच्चों, और आपको क्या करना है, ये पूरा आपको राइट डाउन करना है। मैं इसके पिक्स भेजती हूँ। सो आपको इसकी प्रैक्टिस करनी है। ये जो स्वाध्याय दिया है मतलब ये क्वेश्चन आंसर दिए है, ये भी आपको फिलअप करने हैं। ओके, सो टुडे इतना ही आज ग्रामर का मैं पढ़ाती हूँ सेक्शन। सो बाद में हम विभक्ति देखेंगे और विभक्ति थोड़ा ये है समास देखेंगे। ठीक है, तो आज हम सामान्य रूप ही देखेंगे। ग्रामर सेक्शन फटाफट लेती हूँ बच्चों, क्योंकि ग्रामर में ही आपका ज़्यादा क्वेश्चंस रहता है। गेट इट? तो आपको इसकी प्रैक्टिस करनी है, ये पूरा लिखना है स्टार्ट से, और ये जो पूरा पेज है मैं इसका प्रिंट मतलब पिक सेंड करती हूँ। So thank you.